नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे पालक पनीर एक बड़े बरतन में पानी उबालने रखें, उसमें आधा चमस सोडा डालें सोडा इसलिए कि पालक का कलर चेंज ना हो पानी उबालने के बाद पालक डाल दीजिए तीन से चार मिनिट तक उसको बलांच करिए ज्यादा पकाना नहीं है उसको एक चन्ने में निकालके उसका सारा पाने निकालके साइड में रखें एक बरतन में पानी गरम करने रखें पानी थोड़ा सा गरम होने के बाद उसमें पैज मिलाईए पैज को चार से पाच मिनिट पकने दीजिए जब पैज ट्रांस्परन्ट हो जाएगा उसका पेस्ट बनाकर साइड में रखिए एक पैन रखिए पैन में हलल थोड़ा सा तेल डाल कि उसमें दो चमच जीरा दो चमच सौंफ एक तेज पत्ता, चार पाच इलाईची, चार पाच ब्लैक पेपर, एक दालची निका तुकड़ा, थोड़ा सा शाहा जीरे इंचार लॉंग डाल कर हलका सा भून लीजिए भूनने के बाद मिक्सी में निकाल लीजिए और उसका पाउडर बना के सैड में रख दीजिए उसी पैन में दस बारा काजू, चार पाच हरी मिर्ची, हलका सा भून लीजिए उसे भी निकाल लीजिए उसी मिक्सर में बॉइल किया हुआ पालक डाल कर उसका पेस्ट बना लीजिए और साइड में रख दीजिए एक कडाई लेजिए कडाई में दो चमज, तीन चमज तेल डाल दीजिए तेल गरम खोने के बाद तेज पत्ता डालिए प्याज डालिए प्याज को पकने दीजिए उसमें डेड़ चमज अधरक लशन पेस्ट डाल दीजिए अच्छी थरत से मिला लीजिए उसमें पीसा हुआ गरम मसाला पाउडर डाल दीजिए मिला ये अच्छी से उसमें आड़ दस चमज दही डाल दीजिए मिला ये पकने दीजिए फिर उसमें स्वाधानो सार नमक डाल दीजिए मिला ये अच्छ शक्कर डाल दीजिए मसाला तेल छोड़ देगा उसमें पालक प्यूरी काजू और मिर्च का पेज डाल दीजिए मिक्सर के बरतन में थोड़ा सा पानी डाल कर वह पानी उसमें डाल दीजिए मिक्स कीजिए अच्छे से पेस्ट जब बोईल होगा तब क्रीम को फेट के उसमें डाल दीजिए थोड़ा सा बचा के रखें मिक्स कीजिए उसको ढखकर दो तीन मिनिट पकने दीजिए एक बरतन में गुन गुना पानी लीजिए उसमें पनीर डालीए ज्यादा दर डालना नहीं है सिर्फ दो तीन मिनिट देखें आलक बोईल हो रहा है उसमें पानी में दोया हुआ पनीर उसमें डाल दीजिए फिर से ढखकर उसको दो या तीन मिनिट के लिए पकने दीजिए आलक पनीर को सर्विंग बावल में निकाल लीजिए उसमें से तेज पत्ता निकाल दीजिए बचा हुआ क्रीम से पालक पनीर को गार्निश कीजिए पालक पनीर को रोटी या नान के साथ सरू कीजिए पालक पनीर को बालक के लिए